आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा आज का प्रश्न है, इन प्रत्येक प्रश्नों एक और दो में दो समीकरण दिए गए हैं, दोनों समीकरणों को हल करके उत्तर दीजिए। हमारे पास पहला समीकरण है छः एक्स की घात दो माइनस उनचास एक्स जमा निन्यानवे बराबर है ज़ीरो और दूसरा समीकरण है पाँच वाई की घात दो जमा सत्रह वाई जमा चौदह बराबर है ज़ीरो। और हमारे पास जो विकल्प दिए गए हैं ये है पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, ये है तीसरा विकल्प और ये है चौथा विकल्प। तो आइए अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले हमें दिया गया है समीकरण एक, जिसका मान है छः एक्स की घात दो माइनस उनचास एक्स जमा निन्यानवे बराबर है ज़ीरो। तो सबसे पहले x का मान ज्ञात करने के लिए हमें यहाँ पर इसके गुणनखंड बनाने होंगे। गुणनखंड हमें इस प्रकार से बनाते हैं कि यहाँ पर हम x की घात दो के गुणांक को हमारे पास जो अचर पद होता है उसके साथ गुणा करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम छः गुणा निन्यानवे करते हैं तो इसे गुणा करने पर हमें ये मिलता है पाँच सौ चौरानवे के बराबर। और हमारे पास जो यहाँ पर x का गुणांक है वो दिया गया है माइनस के उनचास। तो हमें x के गुणांक को ऐसी दो संख्याओं में तोड़ना है जिससे उन दोनों को गुणा करने पर पाँच सौ चौरानवे मिले। अब यहाँ पर हम आपको एक तरीका बताते हैं। सबसे पहले हम देख सकते हैं छः के हमारे पास गुणनखंड होते हैं दो गुणा तीन और निन्यानवे को हम लिख सकते हैं नौ गुणा ग्यारह। अब हमें यहाँ पर इन्हें ऐसी संख्याओं में आपस में गुणा करना होगा जिनके बीच में अंतर कम हो। जैसे अगर हम 9 को 2 से गुणा करते हैं तो वो 18 के बराबर है और 3 को 11 से गुणा करते हैं तो वो 33 के बराबर है। लेकिन 33 और 18 मिलकर इक्यावन होते हैं, वो उनचास नहीं बनते हैं। तो अगर हम यहाँ पर 2 को 11 से गुणा करते हैं, 2 गुणा ग्यारह, और अगर हम तीन को नौ से गुणा कर सकते हैं तो यहाँ पर ग्यारह गुणा दो ये बाईस के बराबर और ये होता है सत्ताईस के बराबर। अब हम देख सकते हैं बाईस और सत्ताईस के बीच में जो अंतर है वो पाँच है और वो सबसे छोटा है। तैंतीस और अठारह में जो अंतर था वो पंद्रह का अंतर था। तो इसका अर्थ ये है कि हमारे जो गुणनखंड बनेंगे वो ये होंगे। अब हम इसको लिख सकते हैं छः एक्स की घात दो माइनस, यहाँ पर हम लिखेंगे सत्ताईस एक्स माइनस बाईस एक्स जमा निन्यानवे बराबर है ज़ीरो। अब यहाँ पर हम देखेंगे इन सभी में, इन दोनों में कॉमन क्या है, तो इन दोनों में हम देख सकते हैं तीन कॉमन है, तो तीन गुणा एक्स हम कॉमन लेने पर यहाँ पर ये बचेगा दो एक्स माइनस नौ और इन दोनों में हम देख सकते हैं ग्यारह कॉमन है, तो ग्यारह कॉमन लेने पर ये बनेगा दो एक्स माइनस नौ। तो यहाँ पर इसके जो गुणनखंड बन रहे हैं वह है तीन एक्स माइनस ग्यारह और यहाँ पर दो एक्स माइनस नौ बराबर है ज़ीरो। अब हम इनको अलग अलग ज़ीरो के बराबर करेंगे तो यहाँ से तीन एक्स माइनस ग्यारह बराबर है ज़ीरो और यहाँ से दो एक्स माइनस नौ बराबर है ज़ीरो। यहाँ से तीन एक्स बराबर है ग्यारह और एक्स का मान होगा ग्यारह बटे तीन के बराबर।
और यहाँ पर दो एक्स बराबर है नौ और x का मान बराबर होगा नौ बटे दो के बराबर। तो ये हमारे पास x का मान आ गया है। अब हम समीकरण दो को हल करते हैं। हमारे पास समीकरण दो दिया गया है, यहाँ पर पाँच y की घात दो जमा सत्रह y जमा चौदह बराबर है ज़ीरो। तो अब हम इसको हल करते हैं। यहाँ से हम देख सकते हैं पाँच और चौदह को गुणा करने पर हमें ये मिलता है पाँच गुणा चौदह, जो कि बराबर होता है सत्तर के, और हमें सत्रह बनाना है तो यहाँ से ये आसान है। हम दस को जब सात से गुणा करते हैं तो ये सत्तर के बराबर होता है, दस जमा सात जो है वो सत्रह के बराबर होता है। तो हम इसे लिख सकते हैं पाँच वाई स्क्वायर जमा, यहाँ पर हम लिखेंगे दस वाई जमा सात वाई जमा चौदह बराबर है ज़ीरो। तो इन दोनों में जो है वो पाँच को कॉमन लेने पर पाँच और y को यहाँ पर ये रह जाएगा y, और यहाँ पर पाँच हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर ये दो बचेगा, जमा सात गुणा y जमा दो बराबर है ज़ीरो। तो इसके जो गुणनखंड हैं वो बराबर होंगे पाँच वाई जमा सात और y जमा दो बराबर है ज़ीरो। अब इनको अलग अलग ज़ीरो के बराबर करने पर पाँच y जमा सात बराबर है ज़ीरो, तो y का मान यहाँ से बराबर होगा माइनस के सात बटे पाँच के बराबर, और y जमा दो बराबर है ज़ीरो, तो y बराबर है माइनस के दो। अब हम देख सकते हैं x के जो दोनों मान हैं वो दोनों हमारे पास जमा के निशान के साथ दिए गए हैं और हमारे पास जो y के मान है उन दोनों में ऋण लगा हुआ है। इसका अर्थ ये है कि हमारे पास x जो है वो बड़ा है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं x जो है हमारे पास वो बड़ा है y से, और यहाँ से हमारा जो विकल्प सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर एक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।